अब नेक्स्ट ग्राफ है आपका फेमस ओम्स लॉ के ऊपर। तो famous Ohm's law, right, current is equal to V by R, we have to plot I versus R. आपको याद रखना है किन चीजों को, इन चीजों को, पांच छह चीजें हैं, राइट। सबसे पहले आपको क्या है, फिक्स पैरामीटर। पैरामीटर यानी जो दिया है आपको, क्या दिया है आपको, आपके पैरामीटर है आई और आर। दूसरी बात क्या है, उनका इक्वेशन क्या है, ये तो इक्वेशन दिया है इस क्वेश्चन में, लेकिन आपको अगर PHYSICS पढ़ाया जाता है तो दिया भी नहीं होगा, तो आपको पता होना चाहिए। तो इक्वेशन इज, ये तो आपका पहला स्टेप हो गया कि पैरामीटर क्या है आपके आई और आर। इक्वेशन क्या है आपका, I is equal to V by R. तीसरी बात आपको करनी है, रिप्लेस करना है। रिप्लेस यानी ये होता है आपका वाई और ये होता है आपका एक्स, तो ये है आपका वाई और आर की जगह पर एक्स लिखना है बस, और वी तो कांस्टेंट है, या फिर इसको आप वी को के भी लिख सकते हो, कोई कांस्टेंट। तो ये किस टाइप के ग्राफ में आता है कंपेयर करना है, स्टैंडर्ड टाइप के साथ, सभी के साथ कंपेयर करना है। अगर आप कंपेयर करोगे, मैंने जो कि बताए थे पांच छह टाइप स्टैंडर्ड है, तो y is equal to one by x या फिर कांस्टेंट बाई एक्स हाइपरबोला में आता है, उसका ग्राफ आता है इस तरीके से, ये ऐसा, राइट। अब यहां पे बोला है, अब ग्राफ तो हो गया आपका I versus R. अब बोला है वोल्टेज, अगर वोल्टेज वेरी कर दिया जाए V one, V two, V three, यानी कांस्टेंट को वेरी किया जाए, मतलब अलग-अलग रज-, मतलब एक रेजिस्टेंस लिया और वोल्टेज वेरी किया है, तो एक ग्राफ आपको वी वन पर आएगा, दूसरा ग्राफ आपको वी टू पर ऐसा आएगा, तीसरा ग्राफ अगर आप वोल्टेज वी थ्री लगा के निकालते हो तो तीसरा ग्राफ ऐसा आएगा। तो इसमें से आपको ये भी पूछा जाता है या फिर एग्जाम में क्वेश्चन दिया जाएगा, कंसिडर द फॉलोइंग ग्राफ, और आपको ये डायग्राम दी जाएगी और इस डायग्राम को देख के टेल या फिर which of the following is correct descending order of voltage, कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो सिंपल सी बात है, क्या करना है, किसी भी एक एक्सिस से निकलो आप, ऐसे एक्सिस से हॉरिजॉन्टल निकलो आप, वाई एक्सिस से निकलना है तो हॉरिजॉन्टल निकलो आप, ऐसे निकलो, ये एक पॉइंट आया, ये और ये, ए बी सी को देखो, इन तीनों के तीनों, या फिर आप ऐसा भी निकल सकते हो, एक्स एक्सिस से निकलो तो परपेंडिकुलर वर्टिकली निकलो, मान लो ये पी क्यू आर तीन पॉइंट है, तो तीनों के तीनों पॉइंट के लिए रेजिस्टेंस तो सेम ही है, राइट। करंट P से ज्यादा Q पर है, सबसे ज्यादा R पर है। अब R के ऊपर सबसे ज्यादा करंट है और रेजिस्टेंस सभी के लिए सेम है, इसका मतलब यहाँ का वोल्टेज ज्यादा होना चाहिए, ज्यादा वोल्टेज है इसीलिए तो करंट बढ़ रहा है। तो जैसे आप ऊपर जा रहे हो वैसे वैसे फॉर सेम रेजिस्टेंस करंट बढ़ रहा है, इसका मतलब वोल्टेज बड़ा होगा, यानी V3 ज्यादा है। इस एक ग्राफ के लिए वोल्टेज कांस्टेंट है, इसके लिए भी V2 कांस्टेंट है, इसके लिए भी V3 कांस्टेंट है, लेकिन तीनों में से कौन बड़ा है? तो V3, क्योंकि यहाँ पे हम स्लोप से तो नहीं जा सकते। अगर आपको ऐसा ग्राफ दिया होता, ये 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 जो कि ऊपर दिया था M one, M two, M three कुछ दिया था ना, तो यहाँ पे तो हम स्लोप निकाल सकते हैं, जिसका स्लोप ज्यादा उसका एम ज्यादा या फिर ऐसा कुछ। लेकिन यहाँ पे स्ट्रेट लाइन नहीं है तो स्लोप से तो नहीं जा सकते हम, तो यहाँ पे इस तरीके से जाना होगा। तो V three greater than V two greater than V one, common sense लगाने लगा के। अब यहाँ पे ट्विस्ट देखिए, यहाँ पे हमने I वर्सेस आर निकाला है, अब आपको I versus one by R निकालना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बाद में देखेंगे। सबसे पहली स्टेप भूलना नहीं है, सबसे पहली स्टेप ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिक्स पैरामीटर, ये है आपके पैरामीटर, ये आपका वाई एक्सिस पर होता है और ये आपका एक्स एक्सिस पर। इक्वेशन क्या है? फिक्स इक्वेशन, इक्वेशन तो दिया है इस प्रॉब्लम में दिया है, लेकिन नहीं भी दिया होगा। आपको ऐसे बोल सकते हैं कि which of the following is correct graph for I versus one by R, तो आपको इक्वेशन याद होना चाहिए। अब इक्वेशन कैसे याद होगा, आपको पढ़ाया जाएगा आगे चल के। अभी आपको पढ़ाया नहीं है इसलिए इक्वेशन आपको क्वेश्चन में ही दिया जा रहा है, लेकिन जब PHYSICS पढ़ेंगे आप तो उसमें इक्वेशन हुआ है आपको, या फिर 10th क्लास में भी हुआ है आपको, ठीक है। तो इक्वेशन कहाँ से याद करेंगे हम, इसकी चिंता नहीं करनी है, जब वो पढ़ाया जाएगा तब आना चाहिए। इक्वेशन याद करना इस चैप्टर का मतलब नहीं है, इस चैप्टर का एसेंस नहीं है। हम्म, तो इक्वेशन क्या है, वन बाय आर, उसके बाद रिप्लेस करना है। अब रिप्लेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नहीं इक्वेशन क्या है, वी बाय आर। रिप्लेस कैसे करना है, देखो इस, इसको वाई, लेकिन आर को एक्स नहीं लिखना है अभी बेटा, इसको मैं ठीक से लिख रहा हूं अभी, v into one by R, your R is not X, याद रखो ये पूरा का पूरा ही एक्स है आपका। देखो जरा वन बाय आर ही एक्स है, तो इसको तो वी लिखो या फिर कोई कांस्टेंट एम लिख दो, लेकिन इस पूरे को एक्स लिखना है बेटा, वन बाई एक्स नहीं लिखना है, वन बाई एक्स नहीं लिखना है, यही तो ट्विस्ट है। और ज्यादा क्वेश्चन करेंगे समझ में आएगा। ये एक्स है, तो ये आपकी बन जाती है straight line passing through origin.
इस तरीके से। और इसका जो स्लोप है ना बेटा, ये यम है इसका स्लोप, यानी वोल्टेज, ये वी इसका स्लोप है। अब अगर आपको क्वेश्चन दिया जाता है ऐसे, consider the following graph and decide which voltage is highest, और ग्राफ दिया जाता है ऐसा, ये ग्राफ है we one के लिए, ये ग्राफ है we to के लिए और ये ग्राफ है we three के लिए। यहाँ पे स्ट्रेट लाइन आ रही है, याद रखना, क्योंकि हमने ग्राफ वन बाय are के साथ निकाला है, आई वर्सेस आर नहीं, I versus one by R. तो आपको यहाँ पे याद रखना है, इस लाइन का slope m directly proportional to voltage है, यानी स्लोप ज्यादा वोल्टेज ज्यादा, तो स्लोप तो सबसे ज्यादा इसका है, ये तो हमने देखा है, तो ये वोल्टेज सबसे ज्यादा है, राइट। इस तरीके से इसकी थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं हम। मान लो, मान लो आपके पास एक ओरिजिनल इक्वेशन ऐसा है जो कि P and T को रिलेट करता है, कुछ भी हो ये, P और T कुछ भी है, दो वेरिएबल है, और आपको बोला जाता है कि P versus T का ग्राफ निकालो, तो आपका इफेक्टिव इक्वेशन मतलब रिप्लेस करने के बाद हम रिप्लेस करते हैं ना x और y से, तो यहाँ पे पी वाई बन जाता है आपका ये, और इसको x, तो ये root y is equal to log x square, जैसे है वैसे ही बनेगा। लेकिन अगर वही आपको रूट पी वर्सेस टी निकालना है तो इसका मतलब ये पूरा का पूरा रूट पी ही वाई बन जाता है आपका, तो ये y is equal to log t में तो कोई बदल नहीं है, लॉग टी स्क्वायर, ये इक्वेशन बनेगा आपका x की सॉरी टी की जगह पर x। अब बोला गया है root P versus T square, यानी ये बन जाता है आपका y और ये पूरा बन जाएगा x, ध्यान रहे, यानी ऊ हु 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 y is equal to log, अब ये पूरा x है बेटा, तो x square नहीं आएगा, टी स्क्वायर पूरा का पूरा x बन गया, तो आपका इक्वेशन ऐसे आएगा। अब इसका ग्राफ निकालो जो भी आपको आता है। हाँ, अब आपके स्टैंडर्ड इक्वेशन में ये नहीं है, लेकिन मैं आपको बस रिप्लेस करने का सिखा रहा हूं। उसके बाद बोला है आपको ये निकालना है ग्राफ, तो रिप्लेस करने के बाद कैसे दिखेगा, ये पूरा y और ये लॉग टी स्क्वायर पूरा का पूरा x बनेगा बेटा, तो इक्वेशन बनेगा y is equal to x, कुछ भी नहीं। और आपको बोला है कि p versus log t square, तो अब यहाँ पे ये पूरा x नहीं है, इतना सा x है, यही x है, सॉरी y है, तो ये root y is equal to sorry log t square तो पूरा का पूरा x है ना बेटा, तो ये पूरा x।
ऑफकोर्स इसको आप चेंज करके लिख सकते हो, दोनों साइड का स्क्वायर करो तो y is equal to x square यानी पैराबोला का इक्वेशन आएगा। अब ये वाली इक्वेशन हमको नहीं है, लेकिन बस रिप्लेस करने का बता रहा हूं मैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये वाला इक्वेशन है आपके पास, क्या करना है, इक्वेशन है, प्लॉट करना है ये। तो सबसे पहले फिक्स पैरामीटर, पैरामीटर तो आपके पास है ही। उसके बाद फिक्स इक्वेशन, इक्वेशन भी क्वेश्चन में दे रखा है, कभी-कभी नहीं, नहीं दिया होगा। अगर आपको वो पढ़ाया गया है PHYSICS में या फिर किसी भी CHEMISTRY में तो आपको डायरेक्टली बोलेंगे एल वर्सेस जी निकालो, ठीक है। तो इक्वेशन आपको पढ़ाया है तो नहीं दिया जाएगा क्वेश्चन में। तीसरा क्या है, रिप्लेस करो। चलो भैया एल, हाँ इक्वेशन लिखो, L square plus G square is equal to twenty five. अब इसको रिप्लेस करो, एल की जगह पर वाई, जी की जगह पर x is equal to twenty five. अरे ये तो सर्कल का इक्वेशन है ना, x square plus y square, पता है ना, सभी इक्वेशन रटने मैंने बोला था, स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ कंपेयर करना है ना, तो ये कंपेयर करने के बाद ये आता है आपका सर्कल, ठीक है ना। अगर 25 से दोनों साइड को डिवाइड करोगे तो ये 25, ये 25 और यहाँ पे 1 आएगा, यानी वाई स्क्वायर बाय 25 को 5 square, x square by 5 square, इसको भी 5 स्क्वायर लिख दिया मैंने, और इक्वल टू 1। तो ये इलिप्स है, ऐसा इलिप्स जिसमें ए और बी दोनों सेम है, तो वो सर्कल ही तो होता है, वो सर्कल ही तो होता है वो, ये लो, और जिसकी रेडियस ये और ये दोनों रेडियस सेम है, इस तरीके से आएगा आपका एल वर्सेस जी का रिलेशन। अब, अब जरा ठीक से देखो, थोड़ा सा चेंज है, यहाँ पे एल, यहाँ पे एल स्क्वायर। तो सबसे पहले पैरामीटर तो दिए हैं हमको, यहाँ पे पैरामीटर ही है ये। दूसरा इक्वेशन क्या है हमारा, L square plus G square is equal to twenty five, इन दोनों को जोड़ने वाला इक्वेशन है। अब रिप्लेस करना है, याद रखो ये हो गया, ये हो गया, अब रिप्लेस करो। रिप्लेस कैसे करना है बेटा, एल, ये वाई स्क्वायर नहीं होगा मेरी जान, ये क्या होगा मेरे बच्चे, ये एल स्क्वायर ही वाई होगा बेटा, पूरा का पूरा वाई, एल स्क्वायर को ही वाई रखेंगे हम, यानी इसको प्लस, लेकिन जी स्क्वायर को एक्स नहीं लिखेंगे क्योंकि जी है, सिर्फ जी को एक्स लिखना है, तो जी को एक्स लिखने पर स्क्वायर तो ऐसा ही है। अब ये याद रखो, एक को स्क्वायर है एक को वन है, तो ये पैराबोला हो गया, मैंने बोला था ना याद रखना है। ये देखो यहाँ पे कितने है, कितने है पैराबोला भैया, कितने है, ये देखो कौन सा वाला, ये वाला पैराबोला। अब इसको थोड़ा रीअरेंज करना होता है ना, ऐसे थोड़ी ठीक से रीअरेंज करेंगे। कैसे? X square is equal to minus four a y type का है, और इसके साथ ये आ रहा है आपका ट्वेंटी फाइव, और ये जो फोर ये है ना, इसकी वैल्यू वन है बेटा यहाँ पे, समझ रहा है ना, समझ रहा है ना, हम्म, वन है इसकी वैल्यू, है ना, माइनस वन है, ठीक है, वन भी बोल सकते हो आप। इस टाइप का पैराबोला, ये देखो टोपी किसको पहनानी है, एक्स के ऊपर है यानी वाई को टोपी पहनानी है। वाई किधर है, ये वाई, वाई, वाई पर एल स्क्वायर है आपका और एक्स पर जी है, तो टोपी किसको पहनानी है आपको, वाई को पहनानी, क्योंकि इसको टोपी नहीं है, यानी ऐसा ऐसा, राइट। लेकिन प्लस ट्वेंटी फाइव है, इसका क्या मतलब, क्योंकि हमारे स्टैंडर्ड इक्वेशन में प्लस सी ऐसा कुछ नहीं है, कुछ नहीं होता बेटा, प्लस होने से बस ये पैराबोला शिफ्ट हो जाता है, एक तो ऐसे या फिर ऐसे, कुछ नहीं, या फिर इधर ऐसा कुछ शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन उसका शेप वगैरह सेम रहेगा। कैसे शिफ्ट होगा, शिफ्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, हम y को जीरो रखेंगे और x की वैल्यू क्या आती है वो देखेंगे, हम्म, राइट। Y को जीरो रखने पर, अब ये शिफ्टिंग वाला ना आपको नहीं है उतना, मतलब NEET के लिए नहीं होगा, लेकिन JEE के लिए होता है मैथ्स में ये कंसेप्ट, लेकिन बहुत ही आसान है, कुछ नहीं, और टेंशन नहीं लेना इसका। PHYSICS में इतना शिफ्टिंग का नहीं आप, नहीं आता आपको, ये PHYSICS के लिए MATHEMATICS चलो है ना आपका, तो सिंपल सी बात रखना है, y को जीरो रखोगे तो x की वैल्यू फाइव आ रही है, राइट, क्यों, ये स्क्वायर रूट बन जाएगा ना बेटा, अब इतना तो आना चाहिए। X square is equal to zero plus twenty five आ रहा है, यानी x is equal to plus और माइनस फाइव आएगा। अब देखिए y zero है, ये एक पॉइंट हो गया आपका। दूसरा, अब x को जीरो रखो, x को जीरो रखने के बाद ये देखो zero is equal to minus four a y plus twenty five, यानी अब इसकी तो वैल्यू वन है हमारी, तो y is equal to twenty five आ रहा है, तो x zero रखने पर y twenty five आ रहा है। तो ये दो point y zero comma twenty five, जो कि जीरो कॉमा ट्वेंटी फाइव कुछ यहां पर आएगा, और फाइव कॉमा वाई का वैल्यू क्या है, जीरो, फाइव कॉमा जीरो, तो फाइव कॉमा जीरो, और गलती हो गई, पहला पॉइंट गलत हो गया ना, पहला पॉइंट यहाँ पे नहीं, जीरो कॉमा ट्वेंटी फाइव यानी जीरो कॉमा ट्वेंटी फाइव यहाँ पे आएगा। अब फाइव कॉमा जीरो कुछ यहाँ पे आएगा, है ना, फाइव कॉमा जीरो, और एक पॉइंट है बेटा, और एक पॉइंट है, ये माइनस फाइव भी तो है, माइनस फाइव कॉमा जीरो कहाँ आएगा, माइनस फाइव कॉमा जीरो इधर भी आएगा। अब याद रखो जरा ठीक से। अब यहाँ पे छोटी सी गलती हो गई है, ये जो पैराबोला है ना, मैंने जरा गलत निकाल दिया, आपको पता भी चल गया होगा। माइनस की साइन है ना बेटा, माइनस की साइन है तो उसको कैसे भूल गए। ये पैराबोला, हाँ टोपी जरूर वाई को पहनानी है, टोपी जरूर वाई को ही पहनानी है, लेकिन ये माइनस है इसलिए पैराबोला ऐसा आएगा। अब शिफ्टिंग, अब शिफ्टिंग कुछ इस तरीके से करना है। शिफ्टिंग करने के लिए मैंने क्या बोला, शिफ्टिंग करने के लिए आपको एक बार y zero डाल के x की वैल्यू निकालनी है, x zero डाल के y की वैल्यू निकालनी है। तो आपके पास ये तीन पॉइंट आ गए, ये, ये, ये। अब शिफ्टिंग कैसे होती है, एक तो ऐसा होगा, एक तो ऐसा होगा, या फिर ऐसा होगा, या फिर ऐसा होगा, लेकिन इसका नेचर चेंज नहीं होता, इसकी वजह से ये ऐसा नहीं होता या फिर ऐसा नहीं होता, राइट, उल्टा ही रहेगा लेकिन शिफ्ट होगा आगे, जैसे हम वेक्टर को शिफ्ट करते वैसे। अब एक ही तरीका, ये तीनों पॉइंट को अगर उसके अंदर आना है तो इसको शिफ्ट इस तरीके से ही होना होगा। तो ये हो गई आपकी शिफ्टिंग, तो ये आपका है करेक्ट पैराबोला। लेकिन इतना टेंशन नहीं लेना, ये वाला आपको नहीं आता। मैंने बस आपको यहाँ पे ये बताने के लिए लिया है ये कि एल वर्सेस जी करने पर क्या आता है, एल स्क्वायर वर्सेस जी करने पर क्या आता है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आगे वाला क्या है, अब एल स्क्वायर वर्सेस जी की जगह पर अब उल्टा करना है, एल वर्सेस जी स्क्वायर निकालना है। इक्वेशन तो वही है, इक्वेशन सबसे पहले भूलना नहीं इन चीजों को। सबसे पहली बात पैरामीटर तो हमको दिए है, दूसरा इक्वेशन क्या है बेटा, इक्वेशन, इक्वेशन क्या है बेटा, इक्वेशन एल स्क्वायर, बोलो एक बार, L square plus G square is equal to 25, right. अब करना है रिप्लेस, तीसरी स्टेप होती है करने की रिप्लेस। रिप्लेस करने के लिए क्या करना है, एल की जगह पर वाई डालो, ये वाई होता है, ये एक्स होता है, यहाँ वाई डाल दिया तो ये स्क्वायर तो रहेगा, लेकिन इसकी जगह पर एक्स डाल दिया, पूरे जी स्क्वायर की जगह पर एक्स डालना है, भूलना नहीं, तो ये एक्स स्क्वायर नहीं होगा बल्कि जब एक्स ही होगा। लेकिन ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या आया था, वाई प्लस एक्स स्क्वायर था, अब यहाँ पे वाई स्क्वायर प्लस एक्स आया। डिफरेंस को समझ रहे हो ना, इज इक्वल टू 25। अब ये भी तो पैराबोला है, पावर एक है, यहाँ दो है, तो ये पैराबोला हो गया, लेकिन अब अग-, अलग तरीके का parabola, Y square is equal to minus x plus twenty five. इसको गोली मारो, इसको टेंशन मत लो इसका, पहले ये वाला देखो, ये कौन से टाइप का है, Y square is equal to minus four a x type का है।
जिस इसकी वैल्यू वन है। ये प्लस और माइनस सी हम पैराबोला के स्टैंडर्ड इक्वेशन में नहीं सीखते क्योंकि इसकी जरूरत भी नहीं है और इसका टेंशन मत ही लो तुम, इतना नहीं है PHYSICS में। तो ये कौन से टाइप का है, y square is equal to minus four है। टोपी y को है इसलिए ग्राफ में टोपी x को पहनानी होगी बेटा, x को टोपी पहनाएँगे हम। तो x को टोपी कैसे पहनाएँगे, तो ऐसे पहनाएँगे टोपी, लेकिन माइनस है इसीलिए टोपी उल्टी पहनानी पड़ेगी। माइनस है इसलिए टोपी तो x को ही पहना रहे हम, लेकिन उल्टी। और इसकी वजह से क्या होता है, शिफ्टिंग। तो शिफ्टिंग का तो मैंने बता ही दिया है ना कैसे होता है। एक बार और खेल खेल लेते हैं शिफ्टिंग का। शिफ्टिंग करने के लिए क्या करना है, पहले y को जीरो डालो इस इक्वेशन में, आपका ये इक्वेशन है राइट। Y को जीरो डालो तो x कितना आता है, अब डायरेक्ट करो, y को जीरो डालने पर x 25 आ रहा है। अब y x को जीरो डालो तो y कितना आ रहा है, x को जीरो डालने पर y plus और माइनस फाइव आता है बेटा। तो आपके पॉइंट कौन से कौन से हैं, ट्वेंटी फाइव कॉमा जीरो, उई ट्वेंटी फाइव कॉमा जीरो ये, उसके बाद है जीरो कॉमा फाइव ये वाला, zero comma five, zero comma five ये वाला, और जीरो कॉमा माइनस फाइव ये वाला। तो इन तीनों पॉइंट से पैराबोला जाएगा कैसे, तो इसको शिफ्ट करना पड़ेगा कुछ ऐसे। नेचर वही है, याद रखना। इसकी वजह से बस इसकी ये जो वर्टेक्स है शिफ्ट होती है आगे पीछे या फिर इधर इधर, ऐसा होता है। इधर अगर 25 डालते हो तो ऐसा कुछ इधर उधर होगा, कुछ नहीं है। शिफ्टिंग करने के लिए बस आपको दो तीन पॉइंट निकालने हैं और उनके हिसाब से करना है। लेकिन शिफ्टिंग वैसे भी आपको है ही नहीं, टेंशन नहीं लेना है। आपको ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये पहचानना और इसका नेचर ऐसा आएगा या ऐसा आएगा या ऐसा आएगा या ऐसा आएगा। अब हमको आगे वाला इक्वेशन है, देखिए हम क्या कर रहे हैं, मुझे क्या पढ़ाना है इसमें, एक ही चीज पढ़ा रहा हूं मैं कि स्क्वायर करो कुछ भी करो, बस रिप्लेस करो ठीक से। सबसे पहले फिक्स पैरामीटर, पैरामीटर तो दिया है, ये भूलना नहीं, ये y होता है ये x होता है, पूरा का पूरा, g नहीं g स्क्वायर, l नहीं l स्क्वायर है बेटा। इक्वेशन क्या है आपका, देखो इक्वेशन क्या है रे, equation L square plus G square is equal to twenty five. Replace करो, तीसरी स्टेप रिप्लेस करो, याद रखो इन चीजों को। रिप्लेस करना यानी ये यहाँ पे y है, y स्क्वायर नहीं बेटा y है, कई बार बता रहा हूं, हजार बार बता रहा हूं मैं। ये y स्क्वायर नहीं होगा अभी, ये x होगा और ये 25। अरे ये तो क्या है, कौन सी स्टैंडर्ड इक्वेशन में आ रहा है, देखो जरा, थोड़ा सा दिमाग को घुमाना पड़ता है, इसको थोड़ा शिफ्ट तो करो बेटा। तो माइनस एक्स तो ये तो भैया y is equal to m x plus c हो गया ना, y is equal to m x, compare करना है ना, रिप्लेस करने के बाद क्या करना है, कंपेयर। कंपेयर करने के लिए ये आपका m क्या है देखिए, स्लोप माइनस वन है और c twenty five है, तो ये तो स्ट्रेट लाइन हो गई। Y इंटरसेप्ट यहाँ पॉजिटिव है, स्लोप निगेटिव है, तो लाइन ऐसे नीचे आएगी, पता है ना आपको स्लोप, ये तो पिछले ही वीडियो में मैंने बता दिया है। देखिए इक्वेशन एक ही है, लेकिन कभी इक्वेशन सर्कल का आ रहा था जब हमने L वर्सेस G निकाला, पैराबोला आ गया जब हमने L स्क्वायर वर्सेस कुछ G निकाला, पता नहीं। उसके बाद ऐसा कुछ उल्टा पैराबोला भी आ गया जब हमने L वर्सेस G स्क्वायर निकाला। अब स्ट्रेट लाइन आ रहा है जब हमने L square versus G square निकाला। इक्वेशन एक ही है, लेकिन ये पैरामीटर बदलने से पूरा बदल जाता है बेटा, पूरा, राइट। नेक्स्ट आपको ये इक्वेशन दिया हुआ है, इसमें करना क्या है, इक्वेशन है आपके पास ये, CHEMISTRY पढ़ने के बाद इक्वेशन नहीं देंगे, डायरेक्टली बोलेंगे plot log A naught by A versus T, तो ये इक्वेशन आपको याद होगा। तो चलिए, हमको तो पैरामीटर दिए हैं, भूलना नहीं है, ये वाला पैरामीटर है आपका y, y के जैसा, और ये होता है x के जैसा। गिवन इक्वेशन यहीं पे है, एक बार फिर से लिख लो, t is equal to two point three zero three by k log A naught by A. Equation लिख लिया, अब रिप्लेस करो, कौन है, अरे बेटा ये है x और ये पूरा का पूरा y है, पूरा का पूरा, और ये तो कांस्टेंट है यानी m, और, और ये कैसे रे y। अब कांस्टेंट को बेटा हम क्या करेंगे ना, कुछ कांस्टेंट c लिखेंगे, क्यों बताता हूँ। अब दोनों तरफ वन है इसलिए स्ट्रेट लाइन, लेकिन इसको थोड़ा सा थोड़ा घुमाएँगे बेटा, हम थोड़ा घुमाएँगे। कैसे घुमाएँगे, क्योंकि इस तरीके से हमारा स्टैंडर्ड इक्वेशन होता नहीं है, होता नहीं है, ठीक है। तो हम कैसे घुमाएँगे बताइए क्या, इसी इक्वेशन को थोड़ा घुमा लेंगे, यानी इस चीज को इधर लेके आएँगे, तो कैसे होगा देखिए, टू पॉइंट, क्यों, क्योंकि स्टैंडर्ड इक्वेशन ऐसा नहीं ना, हमारा स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या है, y is equal to m x है, ठीक है। या फिर हम कर भी सकते, देखो एडजस्टमेंट आनी चाहिए सब, तो हमको ये जो c है ना इस तरफ चाहिए, तो इसके लिए इस चीज को हम इधर घुमा रहे, तो आपका आएगा क्या, log A naught by A is equal to k by two point three zero three. अरे कुछ समझ में आया, इसको इधर लेके जाने पर ये डिवीजन का मल्टीप्लिकेशन में जाता है और ये मल्टीप्लिकेशन का डिवीजन में आता है बेटा।
into T. अब रिप्लेस करेंगे हम थोड़ा सा अच्छे से, तो ये है आपका y, ये है आपका m और ये है x। y is equal to m x, straight line passing through origin, इसका स्लोप होता है m, यानी ये है आपका स्लोप, ये k divided by 2.303 is the slope of this line. आगे चलो, इक्वेशन वही है, इक्वेशन वही है, लेकिन पैरामीटर बदल दिए बेटा, पैरामीटर बदल दिए, भूलना नहीं है, बहुत सारी चीजों को भूलना नहीं है, वही है। सबसे पहले पैरामीटर, उसके बाद इक्वेशन लिख लो। क्या है भैया दूसरा स्टेप, इक्वेशन लिख लो। इक्वेशन है आपका t is equal to 2.303 upon k log a by a naught. अब ये तो कुछ अलग ही लग रहा है, ए बाय ए नॉट है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ए दिया है। तो हम अभी अपना दिमाग का इस्तेमाल करेंगे, जिससे कि हमको वेरिएबल लॉग ए के फॉर्म में चाहिए। अब ये तो कंबाइंड है, इसको फोड़ो, अरे इसको फोड़ो, इसको फोड़ो रे, 2.303 बाय के। अब ये log a divided by b का फॉर्मूला होता है, log a minus log b, तो ये बन जाता है बेटा log a minus log a naught. अब आराम से ये, अब ये कुछ अच्छा लग रहा है, कुछ तो अच्छा लग रहा है, लेकिन फिर भी उतना अच्छा नहीं लग रहा। क्यों? क्योंकि अगर इसको रिप्लेस करोगे आप तीसरा स्टेप इस्तेमाल करके, तो ये तो आपका क्या है एक्स, ये तो आपका कुछ कांस्टेंट है, ये कौन है बेटा, इसको क्या बोलोगे, इसको ये बोलोगे क्या y होता है, ये y माइनस ये कुछ कांस्टेंट है, मान लो c डैश। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, ऐसा स्टैंडर्ड इक्वेशन नहीं है हमारा। स्टैंडर्ड इक्वेशन है, या तो आप इसको घुमाओ, इसकी चक्की घुमाओ, या फिर इसको घुमाओ स्टैंडर्ड इक्वेशन में कन्वर्ट करने के लिए। दोनों तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। अब इसको अगर मैं घुमाता हूं, ठीक से देखो, अब भूलना नहीं है, आपका c है ये और ये c डैश है ये, सब भूलना नहीं है। अब इसको थोड़ा घुमाएंगे y is equal, क्योंकि यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे पावर वन है, तो सिंपल सी बात है, ये स्ट्रेट लाइन है, लेकिन इसको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा। कैसे? X is equal to c y, c से मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं, minus c into c dash, है ना, इससे मल्टीप्लाई किया। अब हमको चाहिए y is equal to m x plus c, तो हम करेंगे कुछ ऐसा, इसको शिफ्ट कर देंगे, इसको शिफ्ट करने पर इधर क्या आएगा बेटा, x is equal to x is equal to c y लेकिन माइनस सी सी डैश इधर आया है बेटा, माइनस सी सी डैश को हम तो इधर लाए है, ये इधर लाएँगे सी सी डैश। अब कुछ ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन अभी भी ठीक ठाक नहीं लग रहा। इस सी को हटा दो, सी को डिवीजन में लेके जाओ अभी दोनों के, तो आपका आएगा कुछ ऐसे। अब डायरेक्टली आना चाहिए y is equal to क्या, ठीक है चलो C C dash plus X by C is equal to Y. फिर भी ठीक नहीं लग रहा तो और चलो y is equal to ये c और ये c cancel होएगा और ये x के नीचे c, x by c plus c dash, ऐसा। अभी भी ठीक नहीं लग रहा, y is equal to one by C into x plus C dash. अब ठीक लग रहा है। कैसे ठीक लग रहा है? इसको y लिखो, इस बंदे को m लिखो, ये तो x ही है, और इसको अपना c लिख दो, जिसको हमने c dash अभी लिखा है ना। चलो ठीक है, c dash ही रहने दो, कंफ्यूज मत होना ज्यादा। अब ये हमारी स्ट्रेट लाइन की तरह लग रहा है, तो इक्वेशन अब हमारी स्ट्रेट लाइन आएगी कैसे? चलो मैं यहाँ पे बना देता हूं, और उसका स्लोप क्या रहेगा ये भी तो इंपॉर्टेंट है। तो स्ट्रेट लाइन तो बेटा आएगी ऐसे, अब स्लोप तो है यम यानी वन बाई सी। अरे याद रखो इसका स्लोप क्या है, वन बाई सी, लेकिन सी वन सी क्या है बेटा, भूलना नहीं, ये है आपका सी, ये वाला सी। अब वन बाई सी करने के बाद कितना आएगा, ये के by two point three zero three आएगा ना, तो ये आपका स्लोप हो गया, जो कि के की वैल्यू तो पॉजिटिव रहती है, आगे चल के आपको समझेगा तो स्लोप पॉजिटिव है, इसलिए straight line passing through origin like this. Straight line passing through origin ये भी होती है बेटा, इसलिए तो ये चेक क्वाड्रेंट बोला जाता है ना। तो हम क्या करेंगे अभी, straight line passing through origin ऐसे ही निकाली है, स्लोप पॉजिटिव निकाला, निगेटिव नहीं निकाला, क्यों? क्योंकि के पॉजिटिव होता है, ये आपको आगे चल के पता चलेगा, तो स्लोप पॉजिटिव है। दूसरा, इधर क्यों नहीं ली लाइन फिर, ऐसे भी तो ले सकते थे, हाँ नहीं ली, क्योंकि ये यानी ये कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट होता है वो भी निगेटिव नहीं होता, जो कि एक्स एक्सिस पर है, तो उसका लॉग भी निगेटिव नहीं होता। लेकिन ये चीजें आपको धीरे धीरे समझेगी, ठीक है, कि क्वाड्रेंट किस तरीके से चेक करना है। अभी तो बस आप नेचर देखो, ये इस तरीके से, और इसका स्लोप है आपका यम, जो कि है, जो कि है, याद रखना है ये वाला स्लोप है, ये के upon two point three zero three. ये जो चेक क्वाड्रेंट वाली बात है ना, हमने अभी तक नहीं की, पता है ना, किसी भी प्रॉब्लम में। क्यों? क्योंकि हमको उतना पता नहीं है ना कि ये क्या है, के क्या है। जब हम पढ़ेंगे उनके बारे में तभी पता चलेगा। अब हमको जैसे कि पता है ये, ये यानी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट होता है, और रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन निगेटिव नहीं होता, तो ये लाइन ऐसे निगेटिव इस क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में आएगी ही नहीं, ठीक है। तो अभी तक के लिए इतना ही काफी है यहां से, और ये स्लोप। अब लास्ट वाला ग्राफ है ये, लेकिन भूलना क्या नहीं है हमको, ये तो कभी भूलना ही नहीं है, इसी के तो ऊपर सब कुछ चल रहा है ना।
ज्यादा मगज नहीं लगाना इधर उधर का, इसी के हिसाब से करना होता है। तो सबसे पहले फिक्स पैरामीटर जो कि दिए है, ये होता है y, ये होता है x। फिक्स इक्वेशन हमको दिया है या फिर याद रह सकता है अगर पढ़ाया गया है तो। इक्वेशन क्या है, क्या है, हम्म, T is equal to 2.303 upon x नहीं रे k log of a upon a naught। अब किस तरीके से कर सकते हैं हम, अभी हमको तो कुछ याद ही नहीं रहा। लॉग वाला तो है हमारे पास, लॉग का मैंने पढ़ा है किस तरीके से होता है, वैसे पढ़ाया है, और एक्सपोनेंशियल भी पढ़ा है, याद रखना भूलना नहीं, एक्सपोनेंशियल भी पढ़ाया है, ठीक है ना। तो एक्सपोनेंशियल में लेके जाते हैं इसको जरा। तो बेटा 2.303 लॉग का मतलब होता है एल एन, ये तो लॉग के वीडियो में देखा होगा आपको आपने, एल एन एक्स यानी 2.303 लॉग एक्स, तो हम इसको एल एन लिख सकते हैं। So T is equal to L N A by A naught, और ये वन बाई के है तो ये के इधर जाएगा। अब जब एल एन इस तरफ आता है तो ई रेस टू बन जाता है, यानी A by A naught is equal to E raise to K T. अब, अब भले ही मैंने ग्राफ उल्टा निकाला, ये एक्चुअली काइनेमेटिक्स में देखा जाए तो ये ए not by ए होता है, लेकिन अब मुझसे गलती हो गई, छोड़ो। लेकिन हमारी अब हमको यहाँ पर काइनेमेटिक्स नहीं पढ़ना है बेटा, हमको ग्राफ निकालने, ठीक है। ये देखो ये ए not by ए है, मैंने गलती से ए बाई ए नॉट लिख दिया नीचे गलती से, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, हमको बस ग्राफ कैसे निकालने हैं ये देखना है। ए बाई ए नॉट है, ठीक है। अगर मान लो इस तरीके से इक्वेशन दिया है तो क्या करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो हम्म, तो क्या होगा, तो इस इक्वेशन को हम क्या लिख सकते हैं, A is equal to A naught E raise to K T. अब रिप्लेस करो, अब कुछ अच्छा लग रहा है, इसकी जगह पर क्या y, देखा ना ये y, ये तो ए नॉट कांस्टेंट है, रहने दो इसको, ई रेस टू के कांस्टेंट है, टी की जगह पर क्या होगा x, तो ये हमारा y is equal to E raise to x की तरह आ रहा है, जो कि कैसा होता है बेटा, ये कुछ ऐसे होता है, ऐसे होता है ना, और इधर इन्फिनिटी को जाके मिलता है ये।
तो ये हो गया आपका ग्राफ, क्या वर्सेस क्या, ए वर्सेस टी वाला ग्राफ। तो एक ही इक्वेशन है लेकिन अलग-अलग तरीके से ग्राफ कैसे अलग-अलग आ रहे हैं। चलो और एक प्रैक्टिस कर लेते हैं, एक और, ये वाला एस एच एम में पढ़ाते हैं आपको 12th क्लास में ये इक्वेशन। मान लो अगर आपके पास एक रिलेशन है, इक्वेशन है इस तरीके से, v is equal to omega, ये ओमेगा है, square root of a square minus x square, यहाँ पे v और ये वेरिएबल है, तो हमको सबसे पहले ये प्लॉट करना है। अब इसको देखने के बाद तो लग रहा है कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है, इस तरीके का इक्वेशन है ही नहीं हमारे पास, लेकिन सब्र करो, आराम से एडजस्टमेंट करो। सबसे पहले क्या है आपके पास, पहले अरे इसको नहीं बोलना है, मैंने बोला ना इन चीजों को पैरामीटर दिए हैं, यानी कि आपका ये है आपका क्या, this is your Y, and ये तो एक्स है तो एक्स ही दिया है, चलो हम्म, तो इक्वेशन क्या है, दूसरा स्टेप है इक्वेशन, इक्वेशन इज वी। हम्म, अब रिप्लेस करो। देखो यार यहाँ पे एक स्टेप आती है एडजस्ट करना है, रिप्लेस करके एडजस्ट करो या फिर रिप्लेस करने से पहले एडजस्ट करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। हाँ, तो ये तो कुछ हमें नहीं दिख रहा, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, देखिए स्क्वायर वाली टर्म, मतलब स्क्वायर किधर है, इलिप्स में है, तो हमको करना क्या होगा, दोनों साइड को स्क्वायर करो। दोनों साइड को स्क्वायर करने पर we square आएगा, ये ओमेगा स्क्वायर बन जाएगा, a square minus x square बन जाएगा। अब कुछ तो पल्ले पड़ रहा है। अब क्या करेंगे हम, ओमेगा स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई करो, V square is equal to omega square a square minus x square omega square. देखिए वेरिएबल ये है तो इलिप्स में क्या होता है, X square by A square कुछ plus Y square by B square, ऐसा कुछ होता है, इज इक्वल टू वन। तो चलो इसको ट्रांसफर कर दो। अब दोनों साइड को omega square by A square से डिवाइड कर दो, तो आएगा ये V square by A square omega square, यानी A omega whole square plus इस ये और ये कट जाएगा। मतलब ऐसे नहीं काटते बेटा, इक्वेशन कैसे सॉल्व करना है पता है ना, ये of course x square omega square upon omega square A square होता है, ये ये कट जाएगा, राइट, और इज इक्वल टू ये तो वन हो जाएगा। यानी आपके पास इक्वेशन आता है V square by A omega whole square is equal to, sorry, plus x square by a square is equal to one. ये हो जाता है आपका इलिप्स के जैसा। हम्म, तो अब क्या, अब क्या होता है, आप रिप्लेस करो, एडजस्ट देखो, ये वाली स्टेप एडजस्टमेंट के बहुत ज्यादा एडजस्टमेंट किया है, राइट। छोटे छोटे जो ग्राफ होते हैं उसमें इतना एडजस्ट नहीं करना पड़ता, अब आगे बढ़ चुके हैं हम, इसलिए कुछ डिफिकल्ट ले रहा हूं मैं। तो रिप्लेस करो, तो v की जगह पर y आएगा, भूलना नहीं है ये वाला। सो y स्क्वायर बाय ये नीचे कुछ भी लिखो, a square plus x square by b square is equal to one. तो ये इलिप्स आपका इलिप्स आता है, राइट, इस तरीके से इलिप्स का इक्वेशन है ये, मैंने बताया स्टैंडर्ड इक्वेशन। Y के नीचे जो होता है वो y axis की वैल्यू होती है, और x के नीचे जो होता है ये वाली ये होती है, सॉरी ये b, यानी ये क्या है आपका, ये a omega है, तो ये a omega है, यहां से यहां का डिस्टेंस a omega है, a omega square नहीं। और यहां से यहां का डिस्टेंस क्या होगा, b, b यानी क्या, ये। चलिए इस तरीके से ये यहां पे हमने क्या किया, क्या किया, इक्वेशन रिप्लेस करने से पहले एडजस्ट किया। अब रिप्लेस करके भी एडजस्ट कर सकते हैं हम, किस तरीके से, डायरेक्टली यहां पे रिप्लेस करो, ये y ओमेगा को ओमेगा रहने दो और x तो x है, इसको रिप्लेस करने की जरूरत नहीं। अब यहाँ पे दोनों बाजू का स्क्वायर करो, अब फिर ये ओमेगा से मल्टीप्लाई करो, जो भी है, मतलब वही दोनों एक ही चीजें हैं, लेकिन यूजुअली हम क्या करते हैं, इक्वेशन फिक्स करने के बाद रिप्लेस करने से पहले एडजस्ट करते हैं। जो छोटे-छोटे ग्राफ होते हैं उसमें इतना एडजस्टमेंट नहीं करना पड़ता, लेकिन जो डिफिकल्ट ग्राफ आएंगे आपको आगे चल के पढ़ाए जाएंगे तो उसमें एडजस्टमेंट करने के लिए काफी सारे स्टेप्स करने पड़ते हैं। जैसे कि मैंने यहां से लेके देखिए यहां ये इतना सारा एडजस्टमेंट ही किया है मैंने, ये, ये पूरा का पूरा एडजस्टमेंट है, स्टैंडर्ड ग्राफ की तरह दिखाने के लिए इसको एडजस्ट किया मैंने। अब उसी इक्वेशन का हमको ये वाला ग्राफ निकालना है, उसी इक्वेशन का क्या है इक्वेशन, देखिए भूलना नहीं, ये y और ये x।
इक्वेशन आया, अब रिप्लेस करो। यहाँ पे इतना एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं लग रही। क्यों नहीं लग रही? एक बार रिप्लेस करके देखो कुछ अच्छा दिख रहा है क्या, हमको जैसा चाहिए वैसा। हम्म, ये तो हमारा एक्स है, बोलना नहीं, ये एक्स है, ऊपर ये वाई था बेटे, ये वाई था, अब मैंने उसको एक्स की जगह पर रख दिया, कुछ नहीं ना, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी दे सकते। ये ओमेगा तो ओमेगा है, लेकिन ये पूरा का पूरा क्या है, पूरा का पूरा वाई है बेटा। चलो ये कुछ ठीक ठाक लग रहा है, y is equal to m x है ना, लेकिन इसको थोड़ा शिफ्ट करो, इसको यहाँ रिप्लेस करो, तो y is equal to one one by omega x, straight line passing through origin ये, और ये है उसका स्लोप, सो इसका slope is one by omega, ये तो यम है ना बेटा, तो ये स्ट्रेट लाइन हो गई। अब उसी इक्वेशन से ये वाला ग्राफ निकालना है। इक्वेशन क्या है, हम्म, दूसरी स्टेप क्या है बेटा, इक्वेशन लिख लिया, पहली पैरामीटर तो दिए हैं, ये y की तरह काम करता है, इसको x की तरह, और बोला नहीं क्या वर्सेस क्या निकाल रही है। यहाँ पे हमने ये square minus x square versus v का ग्राफ निकाला है, नहीं तो हर किसी को v versus x लिख दोगे, ऐसा नहीं है। हम्म, इक्वेशन भी आ गया। अब रिप्लेस करो, चलो रिप्लेस करो बेटा। अरे we square को रिप्लेस करने के लिए we square तो है ही नहीं ना, तो we square लाना पड़ेगा, दोनों बाजू को स्क्वायर करो बेटा। तो we square देखो, इसको भी स्क्वायर करो, इसको भी स्क्वायर करो, अब आ गया आपका स्क्वायर। तो we square की जगह पर हम क्या लिखेंगे, y, ये देखो y, ये तो ओमेगा स्क्वायर है, और एक्स स्क्वायर की जगह पर एक्स लिखेंगे बेटा, भूलना नहीं है, नया एक्स है हमारा, ये वाला पुराना एक्स है। अब इसको हम कैपिटल एक्स लिखते हैं, कंफ्यूजन ना हो इसलिए। एक्स स्क्वायर नहीं एक्स लिखना है, एक्स स्क्वायर एक्स बन गया आपका। अब ये हाँ चलो y की पावर वन एक्स की पावर वन, यानी ये कुछ मामला हमको क्या लग रहा है, स्ट्रेट लाइन जैसा, लेकिन इसको एडजस्ट करना पड़ेगा y is equal to m x की तरह, y capital X। अब इसको थोड़ा इधर उधर कर लो, इधर लिखता हूं मैं, और इसको इधर लिख लो, राइट। अब इसको कंपेयर करो स्टैंडर्ड के साथ, तो स्लोप बन जाता है आपका माइनस ओमेगा स्क्वायर और सी है ये स्ट्रेट लाइन। अब, अब ये स्ट्रेट लाइन ऐसे आएगी या ऐसे आएगी या ऐसे आएगी या ऐसे आएगी, इसके लिए होता है ये फाइनल वाला चेक क्वाड्रेंट। हम्म, सबसे पहले ओमेगा ऑलवेज पॉजिटिव होती है, आपको ये पता नहीं, जब PHYSICS पढ़ोगे तब पता चलेगा। ये वेलोसिटी है, पॉजिटिव रहती है, एंगुलर वेलोसिटी। अब उसको माइनस लगाया, पॉजिटिव नंबर को माइनस लगाओगे तो स्लोप तो निगेटिव ही आएगा, राइट। तो स्लोप आपका निगेटिव है, यानी लाइन इस तरीके से आएगी या फिर इस तरीके से। ये कैसे डिसाइड करोगे? वाई इंटरसेप्ट क्या है? वाई इंटरसेप्ट देखिए, ये भी पॉजिटिव होता है, ये भी पॉजिटिव, इसको एम्पलीट्यूड बोलते हैं, इसको ओमेगा, तो दोनों पॉजिटिव है, यानी लाइन ऐसे आएगी। इसका स्लोप क्या है? ओमेगा स्क्वायर नहीं, माइनस ओमेगा स्क्वायर, और ये वाई इंटरसेप्ट क्या है? ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर। इस तरीके से ग्राफ आते हैं। आपको ये भी बोला जा सकता है कि ये ग्राफ यहाँ पे, मतलब ये कौन सा एक्सिस है भैया? वाई एक्सिस। वाई एक्सिस पर क्या है हमारा? We square है, तो ये V square versus X square का ग्राफ है। तो इस एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट करती है? तो एक्स एक्सिस को वो कट वहां पे करती है जहां पे वाई जीरो होता है, यानी इसको जीरो डालो। आपका इक्वेशन क्या है? ये वाला। किसी भी ग्राफ में अगर आपको पूछा जाए कि वो एक्स एक्सिस को कहाँ कट कर रही है, एक्स एक्सिस को कट करने के लिए वाई जीरो होना पड़ता है। यहाँ पे वाई हमारा ये है तो इसको जीरो डालो तो ये भी जीरो हो जाएगा, और ये इधर आएगा तो X square is equal to A square आएगा, तो x is equal to A. तो ये x is equal to A यहाँ पे कट करेगी, और एक्स एक्सिस वाई एक्सिस को कहाँ पे कट करेगी वो निकालने के लिए x is equal to zero डालो, x is equal to zero डालो, यानी ये जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। तो ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर आएगा, तो आपका v square is equal to A square omega square आएगा, जो कि एक्चुअली आपका आ भी गया। ये देखिए, ये वाई इंटरसेप्ट स्ट्रेट लाइन में ना वाई एक्सिस को कहाँ पे कट करती है ये निकालने की जरूरत नहीं है। ये वाई इंटरसेप्ट सी का मतलब ही होता है वो वाई एक्सिस को कहाँ पे कट करती है, लेकिन एक्स एक्सिस को कहाँ पे कट करती है इसलिए मैंने ये किया, राइट, ओके।